तो CBSE twelfth term exam आज से शुरू हो चुके हैं। तो यह छात्र छात्राओं के लिए एक महत्वपूर्ण खबर रहने वाली है। प्रमुख विषयों की बोर्ड की परीक्षा शामिल होने से पहले आपको यह नियम और दस्तावेज वजू के बारे में आपको ज़रूर पढ़ लेना चाहिए और एक बार इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि इसी तरह की लेटेस्ट खबरें लगातार आपके समक्ष लाते रहते हैं। तो परीक्षा सुबह 11 बजे से ऑफलाइन मोड में आयोजित की जाएगी। यह महत्वपूर्ण अपडेट है, यानी कि साढ़ा साढ़े ग्यारह बजे से आपका पेपर स्टार्ट होगा। पहले दिन समाज शास्त्र विषय की परीक्षा होगी। छात्र समय से कुछ देर पहले ही परीक्षा केंद्र पर पहुँच जाएँ ताकि केंद्र पर उन्हें भीड़ का सामना ना करना पड़े। तो बोर्ड की तरफ से एक महत्वपूर्ण अपडेट निकल कर आ रहा है और वह है गाइडेंस क्या होनी चाहिए। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड द्वारा आज बुधवार दिनांक एक दो हज़ार इक्कीस को आप बारहवीं परीक्षा के मुख्य विषयों की परीक्षा आयोजित की जाएगी। इसमें परीक्षा में शामिल होने वाले उम्मीदवार इस बात का ध्यान रखें कि परीक्षा सुबह साढ़े ग्यारह बजे से शुरू होगी। पहले दिन समाजशास्त्र का होगा, छात्र समय से पहले ही यहाँ पर पहुँच जाएँ। तो इसमें दुनिया की आई जो कोरोना महामारी के प्रकोप के कारण सावधानी भी बरतनी पड़ती है। इस बार cbseboard परीक्षाओं को दो सत्र term 1 और टर्म 2 में आयोजित किया जा रहा है। तो पिछले साल कोरोना महा, महा, महामारी के बढ़ते खतरे के कारण cbse ने 10वीं और 12वीं की परीक्षाओं को रद्द करने का फैसला कर लिया था, लेकिन इस साल यह जो रद्द करने का फैसला था अभी तक सरकार ने नहीं किया है। अगली कक्षा में प्रमोट कर दिया जाएगा, यानी कि जो भी इसमें पहले जब कोविड हमारे देश में आया था तो हमारी परीक्षाओं को टालने के बाद कक्षाओं को अगले कक्षाओं के साथ प्रमोट कर दिया गया था। तो यहाँ पर सुरक्षा के कड़े इंतजाम भी कर दिए गए हैं और प्रमुख गाइडलाइंस भी यहाँ पर जारी कर दी गई है। क्या-क्या गाइडलाइंस है इसके बारे में हम बात कर लेते हैं। केंद्रीय माध्यमिक विद्यालय बोर्ड द्वारा 10वीं और 12वीं की परीक्षा कोरोना गाइडलाइंस का पालन करते हुए आयोजित की जा रही है। तो इसमें आपको क्या-क्या आपको छोटी-छोटी बातों का और लापरवाही की भी, भी ना कि करें इसमें, और कौन-कौन से आपको चीज़ें आपको यहाँ पर रखनी है, यानी कि सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखना होगा और अपने हाथों पर लगातार सैनिटाइज़र करना होगा और अपने मुंह पर मास्क का प्रयोग आपको करना होगा। छात्र अपने साथ प्रवेश पत्र बिल्कुल भी ले जाना ना भूलें, बिना प्रवेश पत्र के उन्हें परीक्षा में बैठने नहीं दिया जाएगा। तो इसमें परीक्षा का समय जो सीमा होगी 90 मिनट की होगी, यानी कि एक घंटा तीस मिनट उनको यहाँ पर दिया जाएगा और छात्रों को बीस मिनट का समय जो प्रश्न पत्र को पढ़ने के लिए दिया जाएगा, यानी कि पूरा का पूरा दो घंटे का आपका पेपर होने वाला है। छात्रों को रफ कार्य के लिए अलग अलग से पेपर दिया जाएगा और छात्र परीक्षा में ब्लू प्रिंट या ब्लू काली ब्लैक जो पेन है वह लेकर आपको जाना पड़ेगा। तो छात्र ओ एम आर सीट पर पेन के अलावा और किसी प्रकार के यहाँ पर दस्तावेज का प्रयोग ना करें, पेंसिल का भी प्रयोग वर्जित है। छात्र जो परीक्षा कक्षा में मोबाइल फ़ोन या इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस का किसी भी प्रकार की सामग्री का प्रयोग ना करें और ना ही नकल की सामग्री लेकर जाएं। छात्र मास्क लगाकर जाएं और सैनिटाइज हाथ पर रखें। छात्र पेन और या किसी अन्य सामान की आदान प्रदान ना करें, यानी कि आदान प्रदान ना करें, ऐसे में बहुत समस्या आपके लिए हो सकती है। परीक्षा के बाद भीड़ में न घुसें और आराम से अपने जो घर को प्रस्थान करें और भीड़ से बचें। तो सभी बातों का उन्हें ध्यान रखना होगा और समय उनके पास बहुत रखा है, यानी कि दो घंटे का समय उस उनके पास पेपर देने के लिए रहने वाला है। तो किसी भी प्रकार की हेल्पलाइन के लिए हमारे इस कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, हम आपकी हेल्प ज़रूर करेंगे। और अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बगल में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए। तो मिलते हैं नई टॉपिक और नई वीडियोस के साथ, तब तक मुझे दीजिए इजाज़त। Thank you, bye bye, take care.